Today we are going to learn chapter number 13, Travelling to Assam. Let's start. Janobi and her brother Niyor visited their Koka, मतलब ग्रैंडफादर, एंड आयता, आयता मतलब grandmother, in the beautiful north eastern state of Assam. यह है जानोबी और उसका भाई नियोर। ये लोग कहाँ गए थे? उनके ग्रैंड पेरेंट्स को मिलने के लिए। कोका मतलब क्या होता है? ग्रैंडफादर, एंड आयता मतलब ग्रैंड मदर। तो ये लोग गए थे Assam. Let's look at the scrap book they created after their trip. वहाँ से आने के बाद उन्होंने एक स्क्रैप बुक बनाया है। तो चलो देखते हैं कैसे बनाया है। नमस्कार, I am Janobi and this is my brother Niyor. दिख रहा है यहाँ पर पिक्चर है, यहाँ पर ये पोस्ट, ये पिक्चर चिपकाया हुआ है। यह है जानोबी जो गर्ल है और वो जो बॉय है वो है Niyor. This is a scrap book. ये क्या है? एक स्क्रैप बुक है। We made about our vacation in Assam. और किस चीज़ की बनाई है इन्होंने? ये असम के जो वैकेशन के लिए वो लोग गए थे, तो वहाँ से आने के बाद उन्होंने क्या किया, उस सारी चीज़ों का, वो सारे पिक्चर्स का उन्होंने एक स्क्रैप बुक बनाया। We visited our grandparents in Jorhat during the Assamese new year. कहाँ गए थे विजिट करने की वो, वो लोग? जोरहट में। Jorhat is a city in Assam. ठीक है, और कब गए थे? जब असामीज का न्यू ईयर रहता है तब। ठीक है, देन नेक्स्ट देखा आपने, नेक्स्ट पिक्चर क्या है यहाँ पर? यहाँ पर देखो, यहाँ पर चाय के बागान दिख रहे हैं, ग्रीन कलर का दिख रहा है सारा। यस, और एक चाय का कप रखा हुआ है साइड में, बाउल में एक चाय पत्ती है, लेमन है। So let's read. We stayed at our grandparents tea estate. उनके ग्रैंड पेरेंट्स के क्या थे? चाय के बागान थे, वहाँ पर वो लोग रहे थे। Assam is famous for its tea garden. Assam किस चीज़ के लिए फेमस है? चाय के बागानों के लिए। सारे देश में वही की चाय जाती है, वही की चाय पत्ती जाती है। अवर आयता, आयता मतलब grandmother. Our Aita told us that Assam tea is popular across the world. मतलब पूरे जग में ये आसाम की जो चाय पत्ती है वो फेमस है, बहुत पॉपुलर है। देन नेक्स्ट, अभी यहाँ पर ये वाला पिक्चर देखो, यहाँ पे क्या दिख रहा है? एक जेंट्स है, उसके पास क्या है? ढोल है, वो ढोल बजा रहा है। और बाकी ये जो लेडीज़ है ये क्या कर रही है? डांस कर रही है। This is a picture of Bohag Bihu festival we celebrated with our family. ये किसकी पिक्चर है? एक फेस्टिवल की। क्या नाम है उसका? Bohag Bihu. We celebrated with our family. उन्होंने क्या किया था? अपने फैमिली के साथ ये फेस्टिवल सेलिब्रेट किया था। It is the main festival of Assam. So Bohag Bihu is the main festival of Assam. It is celebrated in the month of April. कब कब सेलिब्रेट करते हैं? अप्रैल में। It marks the Assamese new year. मतलब वहाँ से असामीज का न्यू ईयर स्टार्ट होता है। We sing Bihu गीत और songs to the beats of the dhol. क्या गाते हैं तब? बिहू गीत गाते हैं या फिर ढोल बजाते हैं और ढोल के बीट्स पर अलग अलग गाने गाते हैं। We dance with japi the traditional conical bamboo hat. और क्या पहनते हैं? जापी। जापी क्या है? Traditional conical bamboo hat. Then next picture में देखिए, We dressed in traditional clothes gifted to us by our grandparents. Grandparents ने क्या दिया था उन्हें? ट्रेडिशनल क्लोथ। तो उन्होंने वो ट्रेडिशनल क्लोथ पहने थे। आई ओवर आई मतलब जानोबी। जानोबी ने क्या पहना था? A mekhela and sador. A mekhela is a skirt. Mekhela क्या है? Skirt. And sador is a long piece of cloth plaited and tucked into the mekhela. So Janobi ने पहना था मेखला और सादोर। Then Niyor, Niyor wore a dhoti. क्या पहना था नियोर ने? धोती। एंड अ गमुसा। गमुसा मतलब a traditional towel. Okay, then next, our favourite Assamese food, healthy and tasty. अभी ये जो पिक्चर्स है ना फूड के जो यहाँ पर दिए हैं, ये किसके फेवरेट फूड है? जानोबी और उसके भाई नियोर के। और उन्होंने क्या लिखा है देखो, healthy and tasty. First, first picture देखिए, मसूर टेंगा। Masoor tenga is a fish curry. ये क्या है? Fish curry cooked in a broth made with tomato, otenga, otenga मतलब elephant apple, and lemon, and it is eaten with rice. Then second picture में देखिए, यहाँ पर क्या है? Aloo pitika. Aloo pitika is a simple dish eaten with rice and dal. दाल चावल के साथ खाते हैं ये वाली dish. It is made of, ये कैसी बनती है देखो, मैश और crush potatoes mix with mustard oil, onion, coriander and salt. पहले पोटैटो को मैश करते हैं, उन्हें क्रश करते हैं और उसमें क्या डालते हैं? Mustard oil, onion, coriander and salt. Then next picture, pitha is a snack made of rice. ये पीठा क्या है? स्नैक है। किस चीज़ से बनता है? राइस से, चावल से बनता है। It can be cook in different ways. अब ये अलग अलग तरीके से कुक कर सकते हैं, जैसे स्वीट और सॉल्टी, जिसको स्वीट पसंद है तो स्वीट बनाएगा, सॉल्टी पसंद है तो सॉल्टी। स्टीम्ड और फ्राइड, मतलब इसको बॉईल भी कर सकते हैं आप लोग, स्टीम पर भी पका सकते हैं या फिर फ्राई भी कर सकते हो। It is usually eaten during breakfast और इवनिंग टी। ये कब खाते हैं? एक तो ब्रेकफास्ट में खाते हैं या फिर इवनिंग में टी के साथ में स्नैक्स करके। तो it is a snack. Then last page, post card from Assam. देखो उन्होंने वहाँ से कुछ पोस्ट कार्ड लाए हैं, वो भी यहाँ पर चिपकाए हैं। Our day trip to Kaziranga National Park. वो लोग कहाँ गए थे? काजीरंगा नेशनल पार्क। और देखो उन्होंने क्या क्या किया है। फर्स्ट जो पोस्ट कार्ड है उसमें ढेर सारे हाथी दिख रहे हैं और इधर एक राइनोसेरस दिख रहा है।
We rode an elephant. क्या किया उन्होंने? एलिफेंट की सवारी की थी। एंड सॉ, और क्या देखा? A lot of wild animals, बहुत सारे वाइल्ड एनिमल्स देखे, like great Indian one horn rhinoceroses, then royal Bengal tiger and golden langurs. देखो उन्होंने इतने सारे वाइल्ड एनिमल्स देखे वहाँ पर। Then next, weekend trip to Sivasagar. कहाँ गए थे वीकेंड में वो लोग? Sivasagar. One weekend we travel to the town of Sivasagar to see the Rang Ghar. क्या देखने के लिए गए थे वो? रंगघर देखने के लिए गए थे। It has Asia's first amphitheatre. ये क्या है? इंडिया का सबसे पहला एम्फी थिएटर। एम्फी थिएटर मतलब क्या होता है बताती हूँ आपको। In the past it serve as royal sports buildings where kings and noble watch buffalo fights and other sports. अभी आपको ध्यान में आया होगा कि ये एम्फी थिएटर क्या होते हैं। पहले क्या करते थे, जो रॉयल स्पोर्ट्स होते हैं, रॉयल स्पोर्ट की बिल्डिंग थी ये पहले, और यहाँ पर बफेलो फाइट्स हुआ करती थी और अदर स्पोर्ट्स, और वो देखने के लिए किंग और शहर के जो बड़े लोग हैं वो आते थे। एक्चुअली एम्फी थिएटर मतलब अखाड़ा, जहाँ पे सारे स्पोर्ट्स परफॉर्म किए जाते हैं वो। Then last, a visit to Guwahati. We also went to Guwahati to pray at the Kamakhya temple. क्यों गए थे वो गुवाहाटी में? To pray at the Kamakhya temple. यहाँ पर जो पिक्चर लगाई है ये है कामाख्या टेम्पल की। It was built around 1100 to 1200 years ago. देखो ये जो मंदिर है ये कब का है, कब कब बिल्ड किया था ये? 1100-1200 साल के पहले का मंदिर है ये। We also bought beautiful silks, bamboo and cane products as gift for our friends back home. अभी वो लोग असम गए थे तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने वहाँ पर शॉपिंग भी की, अपने दोस्तों के लिए कुछ लेकर आए। क्या क्या लेकर आए वो? Beautiful silk, then bamboo and cane product as a gift for their friend.